नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं आपके दोस्त Dr.Abhishek और आज की वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए ही है, क्योंकि मेरे पास बहुत से बच्चों के मैसेज आए हैं कि सर हमारे जो फादर हैं, जो हमारे पेरेंट्स हैं, वह डिफेंस में हैं, तो क्या हमको NEET एग्ज़ाम में कोई रिजर्वेशन मिलेगा? पहला सवाल था। क्या ऐसा कोई कॉलेज है जहां पर हम डिफेंस की प्रिपरेशन भी कर सकें और वहां से हम MBBS कर कर सेना के डॉक्टर बने? अगर हाँ तो उस कॉलेज का नाम क्या है, उस कॉलेज में MBBS की फ़ीस क्या होगी, उस कॉलेज में MBBS का कट ऑफ क्या होगा, प्लीज़ आप हमें डिटेल में बताएं। तो आज की हमारी जो वीडियो है वो इसी पे है। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप सबसे पहले इस वीडियो को शेयर कर दें उन बच्चों के लिए जिनके जो पेरेंट्स हैं वो डिफेंस में जॉब कर रहे हैं और वर्किंग में हैं, क्योंकि रिजर्वेशन उन्हीं को मिलेगा जो वर्किंग में होंगे। ठीक है, इस कोटे को बोलते हैं जो है चिल्ड्रंस ऑफ वर्कर्स, ठीक है, CW Kota बोलते हैं। अगर आपके पेरेंट्स इस समय प्रेजेंट टाइम में डिफेंस में वर्किंग है, चाहे वो एयरफोर्स हो, नेवी हो, इंडियन आर्मी हो, तो आप इसके एलिजिबल हैं। इसमें ना सिर्फ मतलब स्टूडेंट्स जो हैं, जो उनके डॉटर या सन जो है एलिजिबल हैं, इवन उनकी वाइफ अगर चाहें तो वो भी एलिजिबल हैं। ठीक है, ये पहला जो है नियम है। अब ये डिपेंड करता है हर स्टेट के ऊपर कि कितनी सीटें रिजर्व की गई हैं। 1 to 5% सीटें रिजर्व की जाती हैं CW Kota के तहत NEET एग्जाम में MBBS के लिए। ठीक है, अब पहली बात। दूसरी बात, अगर आप कोई बच्चा जिसका पेरेंट्स नहीं है डिफेंस में, लेकिन वह चाहता है कि वो डॉक्टर बने, MBBS करे, लेकिन डिफेंस में, तो एक कॉलेज इसका नाम है AFMC Pune. जी हाँ, आर्म फोर्स मेडिकल कॉलेज जो कि पुणे में है। इस कॉलेज से आप सभी MBBS कर सकते हैं और डॉक्टर बनकर देश और समाज की सेवा कर सकते हैं। यहाँ पर टोटल MBBS की 150 सीट्स हैं। NEET से पहले सेपरेट एग्जाम होता था, लेकिन अब जो है कोई भी बच्चा जो NEET एग्जाम देता है वह ज्वाइन कर सकता है। बस कुछ एक शर्त है। शर्त यह है कि जब आप जा रहे हैं तो आपकी एज 17 to 25 के बीच में होनी चाहिए, पहली शर्त। दूसरी शर्त, आप मैरिड नहीं होंगे, अनमैरिड बच्चे अप्लाई करेंगे। तीसरी बात, ड्यूरिंग MBBS आप शादी नहीं कर सकते हैं स्टडी के समय, और आपको जॉब तो MBBS में के बाद आर्मी में मिल ही जानी है। ठीक है, बाकी 10+2 क्वालिफाई हो, वो सारा क्राइटेरिया जो NEET वाला है वह अप्लाई होता है आर्म फोर्स मेडिकल कॉलेज में। अगर रैंकिंग के दृष्टिकोण से बात करें तो इंडिया के टॉप 10 मेडिकल कॉलेज में शुमार होता है। एक बहुत ही बेहतरीन कॉलेज है और आप सबको पता है कि डिफेंस के जो रूल्स होते हैं, रेगुलेशंस होते हैं, वो बहुत स्ट्रिक्ट होते हैं और बहुत अच्छे होते हैं। तो पढ़ाई अच्छी होगी, आपको एक अच्छा डॉक्टर बनने के लिए प्रेरित किया जाएगा और समाज सेवा तो आपको सिखाई ही जाएगी। अब सवाल ये आता है कि सर AFMC Pune जो है यहाँ पर MBBS करने में कितना पैसा लगेगा? तो दोस्तों बता दें आपको, MBBS करने की इसकी जो फीस डिसाइड होती है वो 66,000 रुपीज़ पर ईयर डिसाइड की जाती है। यहाँ पर आपको रेगुलर स्कॉलरशिप भी मिलते हैं, तो वो बहुत मैटर नहीं है, कोई भी बच्चा कर सकता है। ना सिर्फ AFMC Pune में आप MBBS, even आप नर्सिंग और पैरामेडिकल कोर्सेज में भी एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। अब कट ऑफ की बात करें दोस्तों हम, तो कट ऑफ थोड़ा सा ज़्यादा जाता है, क्योंकि बहुत सारा हमारे भारत में बहुत सारे ऐसे युवा हैं जिनके अंदर जुनून है, वो देश के लिए कुछ करना चाहते हैं, तो वो जो है कट ऑफ थोड़ा सा ज़्यादा जाता है। मैं कट ऑफ के बारे में बात कर लेता हूँ, ठीक है। कट ऑफ ये कहता है कि अगर आप AFMC Pune से MBBS करना चाहते हैं तो आपके नंबर थोड़े से ज़्यादा होने चाहिए। अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो आपके स्कोर 640 प्लस होने चाहिए, ठीक है। अगर आप OBC हैं तो 630 प्लस होने चाहिए। SC के बच्चों के 670 प्लस या 60 प्लस मान लीजिए आप, और ST के बच्चों को जो है लगभग जो है यहाँ भी 660 टू 70 प्लस पे आपको आर्म फोर्स मेडिकल कॉलेज मिल जाता है। क्योंकि सीटें कम है तो कट ऑफ थोड़ा सा ज़्यादा जाता है, लेकिन जो रूल्स हैं वहाँ पर आपको थोड़ा रिलैक्सेशन मिलता है, आपका कंपटीशन थोड़ा सा कम हो जाता है, ठीक है। तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन थी आर्म फोर्स मेडिकल कॉलेज को लेकर। दूसरी बात, अगर आप नॉर्मल चाहते हैं कि आप कहीं से MBBS कर लें उसके बाद आप आर्मी में जाएं, तो उसका भी ऑप्शन आप सभी के पास में होता है। जी हाँ, जब आप MBBS complete कर लेंगे या PG complete कर लेंगे, उसके बाद आर्मी के जो कमांड हॉस्पिटल्स हैं वहाँ पर रेगुलर वैकेंसीज आती रहती हैं, आप वहाँ पर अप्लाई करिए और एक एंट्रेंस होगा या फिर इंटरव्यू होगा, और उस इंटरव्यू के बेस पर आपको आर्मी में डॉक्टर बनने का जो है जो अपॉर्चुनिटी है वो मिलेगा, और आप आर्मी में डॉक्टर बनकर आर्मी की सेवा कर सकते हैं, इस देश की सेवा कर सकते हैं, ठीक है। तो I hope guys कि मैंने आप सभी के सवालों का आंसर दे दिया होगा। अगर आप सभी को वीडियो अच्छी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, और अगर आप नए हैं, आप लोग बहुत से व्यूअर्स नए हैं, तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर हम आप सभी के लिए NEET एवं MBBS से जुड़ी हुई हर एक इन्फॉर्मेशन आप सभी को आपके लैंग्वेज में प्रोवाइड करते हैं। इस वीडियो में इतना ही। आप सभी देश के फ्यूचर डॉक्टर्स, सभी पेरेंट्स का इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद।